देखिए, दुर्भाग्य है कि संबलपुर की घटना पूरे उड़ीसा और भारत को हिला देने वाली घटना है, डरा देने वाली घटना है। अब मैं पूछना चाहता हूं यहाँ की सरकार से, यहाँ के मुसलमानों से, यहाँ की सरकार तुष्टीकरण कर रही है, दंगाइयों को बचा रही है। क्या 75 साल में कभी उड़ीसा के लोगों ने किसी तजिया पर कोई पत्थर फेंका हो हिंदुओं के द्वारा? अगर हिंदुओं ने, उड़ीसा के हिंदुओं ने संबलपुर हो, संबलपुर हो या उड़ीसा के भद्रक हो या अन्य जिला हो, जब हिंदुओं ने कभी पत्थर नहीं फेंका तजिया पर, क्योंकि हम तो वसुधैव कुटुंबकम कहते हैं, आखिर हम हनुमान जयंती कहाँ मनाएंगे? क्या उड़ीसा का हिंदू, संबलपुर का हिंदू, भद्रक का हिंदू बांग्लादेश जाएगा कि पाकिस्तान जाएगा कि काबा जाएगा? हम, हमारे पूर्वजों ने, ये सही है, 75 साल पहले देश का बंटवारा हिंदू और मुसलमान के आधार पे हुआ। अगर उड़ीसा के मुसलमानों को अगर पाकिस्तान भेज दिया गया होता तो आज हमें हनुमान जयंती के लिए पत्थर नहीं खाना पड़ता और यहाँ की सरकार वोट के लिए तुष्टिकरण की राजनीति नहीं करती और हमें संरक्षण देने के बजाय उल्टे हमें पर, हमारे ऊपर ही भौंक रही है।
तो फिर सर क्यों ऐसा क्यों है? हिंदू राष्ट्र में हिंदुओं को रहने का अधिकार है।
वही मैं देश से और यहाँ की सरकार से, टुकड़े टुकड़े गैंग से और मुसलमानों से पूछना चाहता हूँ कि हमें कब तक दबाना चाहते हो? हमने तो कभी पत्थर नहीं फेंका तुम्हारे तजिया पर, हमारे हनुमान जयंती की शोभा यात्रा पर क्यों? अगर ये घटना होगी आने वाले दिन में हिंदू भी इसके खिलाफ उठेंगे।
सर।